Hello friends, welcome in online agriculture e platform. Student, आज के अपने सेशन में डिस्कस करने वाले हैं BSc in agriculture and BSc honours in agriculture में क्या डिफरेंस है। देखिए, वैसे तो इस चीज को जानने के लिए स्टूडेंट में एक्साइटमेंट तो होता है, लेकिन कहीं पर इसकी प्रॉपर गाइडलाइन नहीं मिलती है या प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं मिलती है। और अब तो क्या है कि जैसे हरियाणा में पहले एडीओ की पोस्ट आई थी, वो तो विड्रॉ हो गई थी, फिर दोबारा से आई है, तो उसके अंदर जो एलिजिबिलिटी है वो मांगी गई है बीएससी ऑनर्स इन agriculture मांगा गया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट है जिनकी जो डिग्री है या डिग्री सर्टिफिकेट है उस पर तो ये लिखा हुआ है bsc agriculture, और हरियाणा गवर्नमेंट ने क्या मांगा है, बीएससी ऑनर्स इन agriculture. अब देखिए स्टूडेंट, मेरा यहाँ कंसर्न ये नहीं है कि क्या होना चाहिए, क्या है ये, या हरियाणा गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, लेकिन मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाला था प्राइवेट agriculture यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज में क्या डिफरेंस होता है, उस समय भी मैंने ऑनर्स को लेकर बात की थी, है ना। तो अब देखिए ऑनर्स में क्या डिफरेंस होता है और सामान्य डिग्री में क्या डिफरेंस होता है। BSc agriculture, BSc in agriculture यानी वो एक जनरल डिग्री है, यानी वो एक सामान्य डिग्री है, और बीएससी ऑनर्स इन agriculture यानी एक सामान्य डिग्री है, है ना, एक इज्जतदार डिग्री है कहने का मतलब। अब ये कैसे डिसाइड हुआ कि ये ऑनर्स की डिग्री है और ये जनरल की डिग्री है? वैसे तो देखो आईसीआर की मेरे हिसाब से प्रॉपर गाइडलाइन है वो पब्लिक नहीं की गई है कि ऑनर्स की डिग्री में और जनरल डिग्री में क्या डिफरेंस होता है, लेकिन एक जो क्राइटेरिया उसके आधार पे मैं बता देता हूं। अगर कोई स्टूडेंट 40 क्रेडिट से ऊपर क्रेडिट कवर करता है तो उसको सर्टिफिकेट मिलता है, अपने उसको सर्टिफिकेट बोलते हैं ना। कई तरह का एजुकेशन पैटर्न होता है जिसमें सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, डिग्री और ऑनर्स डिग्री। तो सबसे पहले 40 से जो ऊपर क्रेडिट पूरे करता है वो सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल होता है। और अगर हम बात करें डिप्लोमा, तो डिप्लोमा में मोर देन 80 क्रेडिट है वो कवर किए जाते हैं। तो डिप्लोमा के लिए 80 से ऊपर क्रेडिट की आवश्यकता होती है। क्रेडिट तो समझते हो ना, आपके सेमेस्टर के अंदर जो कोर्स चलते हैं उनके क्रेडिट्स दिए होते हैं, क्रेडिट्स आवर्स दिए होते हैं, उनका जो टोटल होता है पूरी डिग्री की, उसकी बात कर रहा हूं मैं। अगर देखो डिप्लोमा करते हैं तो 80 प्लस क्रेडिट की आवश्यकता होती है। वहीं पे आप जनरल डिग्री कर रहे हैं जैसे bsc agriculture जिसमें ऑनर्स नहीं लगा हुआ, वैसे ही बीएससी बायोलॉजी है, जूलॉजी है, साइंस है, केमिस्ट्री है, इनमें भी होती है। तो डिग्री के लिए 120 प्लस क्रेडिट की आवश्यकता होती है, यानी जो डिग्री होती है उसमें 120 प्लस क्रेडिट होते हैं। अब बात करते हैं ऑनर्स इन agriculture या कोई भी ऑनर्स की डिग्री है तो उसके लिए क्रेडिट कितने की आवश्यकता होती है। ऑनर्स की डिग्री तभी मिलती है जब आप अपनी डिग्री के दौरान 160 या उससे ज्यादा क्रेडिट पूरे करते हैं, 160 या इससे ज्यादा क्रेडिट पूरे करते हैं तो उसको ऑनर्स की डिग्री मिलती है। अब इसका मतलब क्या हुआ, ऑनर्स की डिग्री होती है वो मोर स्पेशलाइज होती है, यानी ज्यादा स्पेशल होती है, मोर प्रोफेशनल होती है, यानी ज्यादा क्या है मतलब प्रोफेशनल होती है। और उसके अलावा जो ऑनर्स की डिग्री होती है उसमें जो स्टडी मटेरियल की बात करें तो वो लार्जर होता है, यानी एक बच्चा तो 120 क्रेडिट पूरे कर रहा है और एक 160 प्लस क्रेडिट पूरे कर रहा है, तो जाहिर सी बात है स्टडी मटेरियल होगा वो क्या होगा, ऑनर्स की डिग्री वालों का ज्यादा होगा, उन्हें ज्यादा पढ़ना पड़ता है, ज्यादा डेप्थ में पढ़ना पड़ता है और उस सब्जेक्ट को वो बहुत ज्यादा मतलब स्पेशली पढ़ते हैं, स्पेशलाइजेशन है वो एक तरह से। और जनरली जो जनरल डिग्री होती है ना उसका सिलेबस वैसे ब्रॉड होता है, यानी स्पेशलाइजेशन नहीं होता है, इतनी डेप्थ नहीं होती है उसके अंदर। जो जनरल डिग्री है और ऑनर्स की डिग्री है, डिफरेंस तो ये होता है। लेकिन अब मैं बात करूं agriculture के लिए, bsc agriculture जो भी प्राइवेट कॉलेजेस है उनसे बहुत सारे कॉलेजेस से डिग्री या बहुत सारी यूनिवर्सिटी से डिग्री मिलती है, वो bsc agriculture की मिलती है। और कुछ एक यूनिवर्सिटियां या प्राइवेट कॉलेज है जहां से डिग्री बीएससी ऑनर्स agriculture भी मिलती होगी, है ना। तो अब जनरली क्या है, अगर हम यहाँ पे क्रेडिट आवर्स देखें तो मेरे हिसाब से bsc agriculture वाले जो स्टूडेंट है वो मोर देन 160 आवर्स क्रेडिट इससे ज्यादा ही पढ़ते हैं, इससे कम नहीं पढ़ते हैं। जनरली आप देखते हैं एक सेमेस्टर में 20 प्लस क्रेडिट होते हैं, तो अगर एक साल के क्रेडिट की बात करें तो 40 क्रेडिट तो कम से कम हो गए। तीन साल में ही आप जाओगे तो कितने 120 क्रेडिट हो गए। अब उनका रावे का क्या पैटर्न है, क्या ये सब है, तो 160 क्रेडिट पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे? अगर 160 क्रेडिट पूरे हैं तो आपको ऑनर्स agriculture की डिग्री मिलेगी, अगर 160 क्रेडिट पूरे नहीं हो रहे हैं तो आपको ऑनर्स की डिग्री नहीं मिलती है। अब क्या होना चाहिए, गवर्नमेंट को bsc agriculture वालों को अलाउ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बीएससी ऑनर्स agriculture वालों को ही अलाउ करना चाहिए? देखो ये मेरा कंसर्न नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन मैं ये इतना जरूर कहना चाहता हूं कि हाँ, इस पर कोई ना कोई गाइडलाइन होनी चाहिए, बच्चों को उस बारे में पता होना चाहिए और पता होने के बाद अगर वो चूज करते हैं तो उनका फॉल्ट होता है। स्टूडेंट को पता ही नहीं होता है कि bsc agriculture और बीएससी ऑनर्स इन agriculture में क्या डिफरेंस होता है। तो डिफरेंस जो मेनली होता है वो क्रेडिट आवर्स का होता है, और क्रेडिट आवर्स के आधार पर या फिर क्रेडिट के आधार पर ही हम बोलते हैं कि ऑनर्स की डिग्री होती है वो जनरल डिग्री के कंपैरिजन में मोर स्पेशलाइज होती है, मोर प्रोफेशनल होती है और लार्जेस्ट स्टडी मटेरियल के साथ होती है। यही मेजर डिफरेंस होता है, ठीक है स्टूडेंट। तो और ज्यादा कुछ हमें यहाँ पे आ, जानने की ज्यादा जरूरत नहीं है। जो जनरल डिग्री है उसका सिलेबस बिखरा हुआ, थोड़ी ज्यादा इधर उधर की जानकारी मिल जाती है, और जो ऑनर्स की डिग्री होती है उसमें डेप्थ, मैंने बोला ना मोर स्पेशलाइजेशन, यानी मोर स्पेशल डिग्री होती है, ये मोर प्रोफेशनल होती है और स्टडी मटेरियल भी क्या होता है, ज्यादा होता है। तो जो स्टूडेंट ठीक है डिग्री कर चुके हैं या डिग्री जिनकी चल रही है वो तो चल ही रही है, लेकिन जो नेक्स्ट आपके भाई बंधु दोस्त है उनको हमेशा यही सजेस्ट करना चाहिए कि डिग्री ऑनर्स की करनी चाहिए। ऑनर्स की डिग्री के बहुत जगह फायदे मिलते हैं, इवन जो एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब होती है वहां इंटरव्यू में भी ऑनर्स की डिग्री के फायदे मिलते हैं। तो आप चाहे किसी भी सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं, अगर आप ऑनर्स की डिग्री करते हैं तो आपके लिए हमेशा ही प्लस पॉइंट रहेगा। और मैं यही रिकमेंड करूंगा कि ऑनर्स की डिग्री पे आप लोगों को ज्यादा ध्यान देना चाहिए और जहां से ऑनर्स की डिग्री मिलती है वहीं पर आपको एडमिशन लेना चाहिए। Thank you.